हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं आपकी होस्ट अनन्या और आप देख रहे हैं वंडरफुल गार्डन। आज की वीडियो में मैं आपको खुशबू वाले पौधे के बारे में बताऊंगी। और दोस्तों ये वीडियो काफ़ी पुरानी वीडियो है और इसकी आज मैं क्लिप आपके साथ शेयर कर रही हूँ। दोस्तों ये है rajnigandha के बल्ब tuber और ये मैंने अपने गार्डन से ही हार्वेस्ट किए हैं। इसको लगाना दोस्तों उतना ही ईजी है। तो इनको लगाते वक्त दोस्तों मैं इस प्लांट के बारे में भी आपको बताऊंगी। rajnigandha के पौधे की देखभाल कब कर सकते हैं, इसके फूल कब आएंगे, किस तरीके की इसमें खाद आप डालें जिससे आपको जल्दी से जल्दी इस पर फ्लावरिंग देखने के लिए मिले, और rajnigandha के बल्ब हम किस तरीके से निकालें, कैसे उन्हें सेव करके रख सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में ये सारी हम जानकारी जानेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहले बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। आपको rajnigandha पौधे के बारे में बताऊंगी, इसके फूल के बारे में बताऊंगी। और दोस्तों ये इतना खुशबूदार पौधा होता है, अगर आप अपने इस गार्डन में कोई खुशबू वाला पौधा ढूंढ रहे हैं तो rajnigandha काफ़ी अच्छा प्लांट होता है, आपके घर को खुशबू से महकाए रखेगा। अगर आप नर्सरी से rajnigandha के बल्ब लेना चाहते हैं या पास की ही किसी शॉप से लेना चाहते हैं तो टेन रुपीज़ में ये ईज़िली मिल जाएंगे। चाहे आप ऑनलाइन भी मंगाना चाहते हैं, ऑनलाइन का भी शायद यही रेट चल रहा होगा, तो शॉप से भी अगर आप लेना चाहते हैं तो इजीली ले सकते हैं। दोस्तों मैं आपको एक बात ज़रूर बताऊंगी, जब भी आप शॉप पर लेने जाएं तो आप इसका जो जितना भी मोटा बल्ब है आप जितना ले सकते हैं उतना ही मोटा इसका बल्ब लीजिएगा, क्योंकि वो बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है, उस पर फ्लावरिंग भी बहुत जल्दी आनी शुरू हो जाती है। rajnigandha को किस तरीके की मिट्टी में लगाना चाहिए जिससे कि हमारा rajnigandha काफ़ी अच्छे से ग्रोथ करे। rajnigandha एक सुगंधित फूलों वाला पौधा होता है दोस्तों, जो कि ये पूरे भारत में पाया जाता है। तो इसे निजीगंधा या स्वेट लिली भी कहा जाता है और इसकी फ्लावरिंग नाइट के समय होती है, रात्रि के समय होती है। इसकी एक स्टॉक सी चली जाती है जिस पे फ्लावरिंग होती है, डबल पैटर्न में भी होती है और सिंगल पैटर्न में भी होती है। दोस्तों उनके बल्ब अलग होते हैं। आपके पास कौन से बल्ब हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों rajnigandha की जो महक होती है वो दूर तक आपको सुगंधित आपके घर को, आपके आसपास के वातावरण को करती रहेगी और इसकी जो फ्लावरिंग होती है काफ़ी अच्छे समय तक चलती रहती है। अगर आप इसे गमले में लगा रहे हैं तो 10 से 12 इंच के गमले में आप इसे लगा सकते हैं। बल्ब इससे छोटे होते हैं दोस्तों तो आप उसे छोटे पॉट में भी लगा सकते हैं। जितना बड़ा आपका बल्ब होता है उतने ही बड़ा आपको पॉट लेना है। कितनी बार ऐसा होता है बल्ब का एक गुच्छा सा बन जाता है, उसमें बहुत सारे एक साथ बल्ब जुड़े हुए होते हैं। आप अगर उन्हें अलग करके भी लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं।
बल्ब को लगाने से पहले आप हल्दी के पाउडर में इसे थोड़ी देर के लिए डिप करके रख दें, जिससे कि इसमें कोई बैक्टीरिया या कीटनाशक कुछ भी चीज़ होगी तो वो फंगस का अटैक होकर आपके बल्ब ख़राब नहीं होंगे। सबसे इम्पोर्टेंट है दोस्तों हमारी rajnigandha plant की मिट्टी। ये किस तरीके की मिट्टी में ग्रो होता है, यानी मतलब दोस्तों ये एक चिकनी मिट्टी में बहुत अच्छा ग्रो करता है। लेकिन अगर आपके पास चिकनी मिट्टी नहीं है तो आप इसे किसी भी तरीके की मिट्टी में लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप जिस भी सॉइल में इसको लगा रहे हैं वो बिल्कुल एकदम वेल ड्रेन होनी चाहिए। आपके पॉट में पानी बिल्कुल भी नहीं रुकना चाहिए। थोड़ी सी गोबर की खाद या नीम की खली मिलाकर भी आप अपने बल्ब को लगा सकते हैं। और दोस्तों बल्ब को ज़्यादा गहराई में नहीं दबाना है, इसको सिर्फ ऊपर ही रखना है, हल्का सा सॉइल से टच करना है, क्योंकि दोस्तों अगर बिल्कुल बल्ब को नीचे दबा देंगे तो उसे निकलने में समय लगेगा, नहीं तो आपका जो बल्ब है वो पानी आप डालेंगे तो वो धीरे-धीरे गल जाएगा। इसीलिए आप मिट्टी की ऊपरी सतह पर ही अपने बल्ब को लगाएं, आपका प्लांट लग भी जाएगा और बहुत अच्छे से ग्रोथ भी करेगा। वेल ड्रेन पॉट लेना है, फिफ्टी परसेंट आप सोइल लेंगे, कंपोस्ट थर्टी परसेंट और टेन परसेंट आप लेंगे मस्टर्ड खली और टेन परसेंट आप ले सकते हैं सैंडी सोइल। करते हैं दोस्तों कि आ, हम rajnigandha के पौधे को कब लगाएं। इंडिया में तो दोस्तों वैसे rajnigandha के पौधे को आप अप्रैल से जुलाई तक लगा सकते हैं। दोस्तों rajnigandha के प्लांट में वाटरिंग की, जब भी आप rajnigandha के बल्ब लगाएं तो जिस वक्त भी आप इसके बल्ब लगाएं आप इसको अच्छे से पानी दीजिए। जब तक ड्रेन आउट ना हो जाए पानी तब तक आप इस प्लांट को पानी देते रहिए। लेकिन उसके बाद दोस्तों आपको वाटरिंग तभी करनी है जब आपको हल्की हल्की सी सोइल सूखी नज़र आए। ऐसा नहीं है सोइल को बिल्कुल सुखा कर ही पानी देना है, आपके इसमें हल्की फुल्की नमी बनी रहनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं करना है कि ओवर वाटरिंग कर दे जिससे कि आपका बल्ब ही गल जाए। गाइस ये देखिए ट्वेंटी डेज़ के बाद का ये रिज़ल्ट आपके सामने है। और दोस्तों rajnigandha के प्लांट्स जो होते हैं सबसे ज़्यादा इंडिया में लगाए जाते हैं और वाइट कलर के ही हमारे इंडिया में rajnigandha की फ्लावरिंग होती है। तो इसमें rajnigandha में दो कलर और देखे जाते हैं, येलो और लाइट पिंक कलर, लेकिन वो हमारे भारत में, हमारे क्लाइमेट में, हमारे भारत के क्लाइमेट में वो सूट ही नहीं होता, वो लगता ही नहीं है, ख़राब हो जाता है। अगर कोई शॉप आपको या नर्सरी वाले या ऑनलाइन कोई आपको ये दे करके बल्ब दे रहे हैं कि इसमें पीले कलर के या पिंक कलर की फ्लावरिंग आएगी, तो दोस्तों वो आपको बुद्धू बना रहे हैं, वो आपको पागल बना रहे हैं, क्योंकि हमारे इंडिया के क्लाइमेट में सिर्फ वाइट वाली ही rajnigandha होती है।
हमारे भारत में अभी तक rajnigandha की ज़्यादा किस्में विकसित नहीं हुई हैं। ये सिर्फ वाइट कलर में ही आपको देखने के लिए मिलेगा, चाहे वो सिंगल पैटर्न में है चाहे वो डबल पैटर्न में है, जो भी है वाइट कलर का ही आपको मिलेगा। rajnigandha की दोस्तों अगर आप हाइब्रिड वाली वैरायटी लगाएंगे, इसके बल्ब लगाएंगे तो उसकी स्टॉक काफ़ी लंबी चली जाती है, उस पर तब फ्लावरिंग आती है। लेकिन देखने में दोस्तों ये सारे ही प्लांट्स काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगते हैं rajnigandha के, चाहे वो आप सिंगल पैटर्न में ले लीजिए चाहे वो आप डबल पैटर्न में ले लीजिए। वैरायटी में दोस्तों आपको ऐसा लग सकता है कि उस पर पिंक कलर की फ्लावरिंग आएगी, क्योंकि उसकी जो कली होती है वो हल्की हल्की सी पिंक कलर की होती है, लेकिन जब वो पूरा फूल खिलता है तो वो वाइट ही निकल कर आता है। ऑनलाइन दोस्तों आप rajnigandha की वैरायटी देखते होंगे, येलो वाली या पिंक वाली, आपका दिल भी करता होगा ख़रीदने के लिए, लेकिन अगर आप ख़रीद भी लेते हैं तो ये इंडिया में सर्वाइव ही नहीं कर पाएंगे। गंधा की दोस्तों rajnigandha की अगर इसे पीली वाली या पिंक वाली अगर आप और वैरायटी अपने इंडिया के अंदर उगा सकते हैं तो आपका नाम ज़रूर होगा। इसलिए कोशिश करते रहिए, क्या पता आपसे हो ही जाए। rajnigandha के बल्ब लगाने के बाद दोस्तों आप उसे भरपूर सनलाइट में रख सकते हैं, क्योंकि सनलाइट में आपके जो rajnigandha है वो काफ़ी अच्छी ग्रोथ करेगा, या आप एक डेढ़ घंटे की सनलाइट में भी रख सकते हैं। दोस्तों आपके कंद अच्छे से लगे हैं या नहीं लगे हैं वो आपको एक हफ़्ते में पता चल जाएगा, क्योंकि दोस्तों जब भी हम अपने जो बड़े हैं उनको एकदम मिट्टी के नीचे लगाते हैं, दबा देते हैं, तो स्प्राउट होने में थोड़ा समय लग जाता है। लेकिन हम अगर एक एक इंची के ऊपर रख कर के ऊपर से मिट्टी की लेयर बना देते हैं एक, तो आपके जो rajnigandha के बल्ब हैं वो बहुत जल्दी स्प्राउट कर जाएंगे। और इसमें हल्की हल्की सी नमी आप बना करके रखिए। अगर आपका जो बल्ब है वो आपका स्प्राउट होने लगेगा एक हफ़्ते में, अगर नहीं होता है तो आपका थोड़ा समय लगेगा, अगर आपने नीचे करके दबा दिया है तो थोड़ा उसमें समय लगेगा। लेकिन ओवर वाटरिंग ना करें, क्योंकि ज़्यादा पानी की वजह से आपके बल्ब गल सकते हैं। जिस भी गमले में आप अपने rajnigandha को लगा रहे हैं दोस्तों, और जब स्प्राउट होके आपके प्लांट निकलते हैं तो उसके बाद उसमें घास फूस सी भी उग जाती है, आप उन्हें ज़रूर निकाल दें, नहीं तो वो आपके प्लांट प्लांट के न्यूट्रिशन को खाते रहेंगे। इससे आपके प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी नहीं होगी। अब बात करते हैं दोस्तों कि rajnigandha में फ्लावरिंग कब आती है। दोस्तों पूरे हंड्रेड दिन के बाद इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। चाहे तो आप जब से आप अपने प्लांट को मतलब बल्ब को लगाएं तब से आप काउंट करना शुरू कर दीजिए, आप कहीं लिख लीजिए, सही हंड्रेड दिन बाद आपके प्लांट पे फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी। दोस्तों सितंबर और अक्टूबर के महीने में जो इसमें फ्लावरिंग खूब आती है, दबा के जितनी ये फ्लावरिंग कर सकता है उतनी ये फ्लावरिंग करता है।
अब बात करें दोस्तों इसी की, इस प्लांट के डिसीज़ की, इस पर कोई कीड़ा माइट्स का अटैक होता है या नहीं होता। दोस्तों कीड़े तो किसी भी प्लांट पे लग सकते हैं। अगर जितनी जल्दी आपको कोई कीड़ा नज़र आता है तो आप उसका ट्रीटमेंट तुरंत करें, नहीं तो एक से दो और दो से तीन इतने जल्दी ये हो जाते हैं, फिर इनको कवर करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं अपने जितने भी प्लांट्स हैं। अगर दोस्तों आपके पास नीम ऑयल नहीं है तो मार्केट से इतने सारे कीटनाशक आते हैं, आप कोई भी ला करके आप अपने प्लांट पे स्प्रे कर सकते हैं। और स्प्रे जब भी करें वो शाम के समय करें। आप अपने rajnigandha के पौधे को पूरी दिन भर की धूप में रखें दोस्तों, जिससे कि उस पर जल्दी से जल्दी बड्स बने और फ्लावरिंग हो। इसका कंद दोस्तों tuber आप एक बार लगाते हैं तो दो साल तक वो एक ही पॉट में आराम से फ्लावरिंग करते रहेंगे। उसके बाद दोस्तों आप इसके पॉट को रिपोर्ट करके एक अच्छी सी सॉइल मिक्स बना करके आप इसके दोबारा से tuber लगा दीजिए, क्योंकि जब आप इसके tuber निकालेंगे तो इसमें अगर आपने एक लगाया तो आपको कम से कम बहुत सारे tuber देखने के लिए मिलेंगे। क्योंकि अगर आप एक बार एक tuber लाते हैं या आपको कहीं से मिलता है तो दोस्तों ये इतने tuber बना देता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि मैंने भी सिर्फ ऑनलाइन ही मंगाए थे मुश्किल से एक या दो, और आज आप देख सकते हैं मेरे पास कितने सारे tuber इसके हो गए हैं। दोस्तों इसके इतने सारे tuber निकलते हैं, अगर आप इस किसी को गिफ्ट करना चाहते हैं तो गिफ्ट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारे rajnigandha plant की सारी टोटल केयर। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलती हूँ अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक पे। बाय।